इसलिए आज ललकार है तिलक के साथ कि हम जीतेंगे भी, ललकार है तिलक के साथ कि हम परीक्षा में भी पास करेंगे, और ललकार है इस बात की भी कि अगर किसी भी तरह की गलती हुई सिस्टम की ओर से तो उसके लिए भी हम इस तिलक को विजय तिलक के रूप में स्वीकार कर रहे हैं। किसी दलाल के चक्कर में एक रुपया में क्वेश्चन क्यों ना दे, देने की बात करे, मत पढ़ना, क्योंकि तुमने पढ़ा है और तुम पास करने से अधिक अवस्था के लिए पढ़े हो, इसलिए पढ़ना, नया कुछ मत पढ़ना, नया कुछ भी मत सुनना। लड़का है वे मीठा पान खा लेंगे, सच बोल रहे हैं भैया, हंसिए मत आप लोग, मीठा पान खा लेंगे और जर्दा वाला नहीं, क्योंकि सब आ जाएगा। और जो लड़कियां हैं सैटरडे को पाने को रख लेंगे, जाने के समय में उसको देख लेंगे, अपने पर्स में रख लेंगे।
पिछले बार भी हमारी पीटी हुई थी और अब यूँ कहें कुछ कि ओवर कॉन्फिडेंस के कारण मैं मेंस में छठा था। इस बार मैं पूरी तरह से उस उन बातों को लेकर के सचेत हूँ और छोटे छोटे प्रश्नों को लेकर के, खास करके मेरा जो अनुभव है, छोटे प्रश्न ज़्यादा गलती होते हैं और वो मेरे पिछले मुख्य परीक्षा के रिजल्ट न होने का एक अहम कारण था।
बच्चों का जो क्वेश्चन, जो कार्बन कॉपी है जिस पर स्टूडेंट कॉपी लिखा होता है, वो बच्चों को मिल जाए। और आप क्वेश्चन कहते हैं कि आपके, आपकी प्रॉपर्टी है तो रहे आपकी प्रॉपर्टी, लेकिन एक सप्ताह से दस दिन के अंदर में आप आंसर शीट जारी कर दीजिए और बच्चों का स्टूडेंट कॉपी दे दीजिए। किसी तरह का गलत मत होने दीजिए। हम बिहार के उन बच्चों को दरोगा बनाएंगे जिनके घर में खाना खाने के लिए चूल्हा तक नहीं जलता है। ये मेरा वादा है। माननीय मुख्यमंत्री, आपने शराबबंदी पर हम लोग ग्रेट सैल्यूट करते हैं, लेकिन नकलबंदी, चोरबंदी पर भी आप कदम उठाइए। अध्यक्ष और सचिव से भी अनुरोध है कि ऐसा हो ताकि गरीब बच्चे भी पास करें।
नमस्कार, मैं हूं राजमोहन तिवारी और आप जुड़ चुके हैं Live Bihar के साथ। 2213 दरोगा बहाली परीक्षा 26 दिसंबर से होनी है, यानी कि दो दिन बाद उस परीक्षा है। और अगर बात दरोगा बहाली की हो तो बात guru Rahman की भी होनी चाहिए। guru Rahman जो दरोगा के लिए फेमस हैं, दरोगा बनाने के लिए फेमस हैं, आज उनके क्लास में हम मौजूद हैं। आप तस्वीर देखिएगा, क्लास भरा हुआ है क्योंकि 2213 दरोगा बहाली परीक्षा के आखिरी पल यहाँ पर आप अपने इस स्क्रीन पर देखेंगे। तमाम अभ्यर्थी आपको नजर आएंगे और उनके माथे पर तिलक लगा भी नजर आएगा। सरी जो सर हैं वो अबीर और गुलाल में आपको दिखाई देंगे। सबसे पहले सर से जुड़ेंगे। सर, क्या हो रहा है?
Thanks. ये युद्ध का, चूंकि युद्ध परसों युद्ध है और चौबीस है कल, ए, कल हम लोग प्रैक्टिस करेंगे, ए, तो युद्ध के पहले का प्रैक्टिस है, यानी फाइनल के पहले का प्रैक्टिस है। छब्बीस तारीख को फाइनल मैच है बाईस सौ तेरह का, और निश्चित रूप से तमाम बच्चों को मैं इसलिए बुलाया, बहुत सारे बच्चे तो चले गए, इसलिए बुलाया कि इनके मस्तिष्क पर तिलक लगा दें, क्योंकि ईमानदारी से अगर बिहार सरकार, ईमानदारी से बीपीएसएससी के अध्यक्ष, ईमानदारी से आयोग और ईमानदारी से सचिव इसको ईमानदारी से परीक्षा लेते हैं, तो मैं माइक के लाल की कसम खा के बोलता हूं कि इसमें सारे के सारे बेटियां और बेटे आज जो मैंने टेस्ट लिया है वे दारोगा हैं। अगर ईमानदारी से नहीं होता है तो इनकी बदकिस्मती होगी, आज जब इनकी बदकिस्मती होगी तो निश्चित रूप से सरकार की भी बदकिस्मती का दिन शुरू होगा। इसलिए आज ललकार है तिलक के साथ कि हम जीतेंगे भी, ललकार है तिलक के साथ कि हम परीक्षा में भी पास करेंगे, और ललकार है इस बात की भी कि अगर किसी भी तरह की गलती हुई सिस्टम की ओर से तो उसके लिए भी हम इस तिलक को विजय तिलक के रूप में स्वीकार कर रहे हैं।
कितने अभ्यर्थियों के माथे पर तिलक लगा दिए हैं और क्या लगता है कितने आपके अभ्यर्थी सफल होंगे?
देखिए, मैंने तो ऑलमोस्ट तेईस हजार से ज़्यादा बच्चों पर के मस्तक पर तिलक लगाया है, लेकिन पचास हजार पचास हजार तो रिजल्ट भी देगा, तो जितना भी पीटी होगा वो मेरा बच्चा जरूर होगा जिसके माथा पर तिलक लगा है, ये मैं दावे के साथ कह रहा हूं। और फाइनल में भी बच्चे, हम ऐसे बच्चे, हो सकता है कि बच्चा हमारे पास नहीं पढ़ा हो, लेकिन एक दिन के लिए भी, एक बार भी कम से कम आशीर्वाद लेने भी मेरे पास आता है, क्योंकि बजरंग बली की असीम अनुकंपा है कि लोग बोलता है कि वर्दी बोले तो guru Rahman, अगर guru Rahman ने नहीं ठोका तो नहीं होगा। और ये प्रारब्ध है कि बच्चे का हो रहा है, अब बच्चे का होगा, क्योंकि बच्चों को पढ़ाने के साथ साथ उनको मैं यह बताता हूँ कि आप दरोगा क्यों बन रहे हैं। आप दरोगा नौकरी के लिए नहीं बन रहे हैं, क्योंकि पुलिस पुलिसिंग खराब हो गई है, गरीब आदमी को फंसाया जा रहा है, शरीफ आदमी को फंसाया जा रहा है, गरीबों को न्याय नहीं मिल रहा है। वैसी व्यवस्था में बिहार की पुकार है, भारत माँ की पुकार है कि आप सिस्टम में जाइए और सड़े हुए सिस्टम को रगड़ रगड़ कर साफ कीजिए और ऐसा स्वच्छ बिहार बनाइए जहां से एक स्वच्छ भारत का निर्माण संभव हो सके। और वो आप हैं, आप ही कर सकते हैं।
एग्जाम के एक दिन पहले जो अभ्यर्थी यहाँ मौजूद हैं उनको, जो यहाँ नहीं है उनको भी क्या संदेश देंगे, क्या करें?
सिर्फ एक संदेश guru Rahman का, तमाम बेटी बेटी बजरंग बली, मेरा डायरेक्टर मुन्ना भाई के सामने यह स्पष्ट कहना कि आज 24 है, जाके फर्स्ट फ्रेश हो जाओ, बढ़िया से खा लो जो खाना है। कल 25 को एकदम मोबाइल कम में जिसे बतियाना उसका खोलना बतिया लेना, और किसी दलाल के चक्कर में एक रुपया में क्वेश्चन क्यों ना दे, देने की बात करे, मत पढ़ना, क्योंकि तुमने पढ़ा है और तुम पास करने से अधिक अवस्था के लिए पढ़े हो, इसलिए पढ़ना, नया कुछ मत पढ़ना, नया कुछ भी मत सुनना। पूरे आप लोग की आंखें, मेरी आंखें आपके परीक्षा पर लगी हुई है। जब भी कभी कुछ गलती सही जो भी हुआ तो उसके लिए आवाज उठाएंगे हम लोग। चुपचाप जाइए, बिना फ्रस्ट्रेशन के, बिना टेंशन के परीक्षा भवन में जाइए। याद रखिए कि ओ एम आर सीट का बेहतरीन ढंग से बिना गलत किए हुए भर देना पचास प्रतिशत सफलता का परिचायक है, तो उसको बढ़िया से भरेंगे। संडे का दिन जो लड़के लड़का है वे मीठा पान खा लेंगे। सच बोल रहे हैं भैया, हंसिए मत आप लोग।
मीठा पान खा लेंगे और जर्दा वाला नहीं, क्योंकि सब आ जाएगा। और जो लड़कियां हैं सैटरडे को पाने को रख लेंगे, जाने के समय में उसको देख लेंगे, अपने पर्स में रख लेंगे। और इन लोग जितना पढ़े ये लोग पास करें, बिहार इनको खोज रहा है, बस ये याद रखें। ये मत सोचें कि उनको नौकरी मिल जाएगी, शादी हो जाएगी, ये हो जाएगा। बिहार और भारत माँ इनको खोज रही है एक अच्छे पुलिसिंग के लिए। और ये लोग संकट के समय का उपज है, कोरोना बम है, कोरोना काल में लोग की वैकेंसी निकली है, इसलिए चौबीस सौ छियालीस और ये बाईस सौ तेरह को मैं कोरोना बम के नाम से बढ़ता हूँ। ये कोरोना बम कोरोना काल में आई है, निश्चित रूप से गलत चीज का नाश करेगी। यही आशीर्वाद।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सर। अन्य अभ्यर्थियों के साथ भी जुड़ेंगे, उनसे भी बात करने का प्रयास करेंगे। ये तमाम आप अभ्यर्थियों को देखिएगा, यहाँ पर बहुत सारे अभ्यर्थी आपको नजर आएंगे और सभी बात करने के लिए उत्सुक नजर आए। सबसे तो बात नहीं कर पाएंगे, लेकिन कुछ से जरूर बात करने की हम प्रयास करेंगे। क्या नाम है?
नीतीश कुमार।
टॉपर है, कितना नंबर है?
जी, 84 है।
84 है। आ, मैं यहाँ तो तिलक लग गया, वहाँ पे
निश्चित तौर पे मैं पूरी तरह कॉन्फिडेंट हूँ और पिछले बार भी हमारी पीटी हुई थी और अब यूँ कहें कुछ कि ओवर कॉन्फिडेंस के कारण मैं मेंस में छटा था और इस बार मैं पूरी तरह से उस उन बातों को लेकर के सचेत हूँ और छोटे छोटे प्रश्नों को लेकर के खास करके मेरा जो अनुभव है मैं अपने सहपाठियों के साथ साझा करना चाहूँगा कि छोटे प्रश्नों को विशेषतः फोकस्ड होकर पढ़ें, क्योंकि छोटे प्रश्न ज़्यादा गलती होते हैं और वो मेरे पिछले मुख्य परीक्षा के रिजल्ट न होने का एक अहम कारण था। तो उस पर विद्यार्थियों को ज़्यादा फोकस करना चाहिए। और आ,
चौबीस सौ छियालीस में आपका नहीं हुआ, उसे सीख लिया है।
जी जी बिल्कुल,
हाँ, इस बार पूरी तैयारी है,
इस बार तैयारी है, कॉन्फिडेंट भी है, देखते हैं आगे क्या होता है। प्रयासरत हैं और कर्मणे वाधिकारस्ते माँ फलेषु कदाचना माँ कर्म फल हेतुर्भूर्मा ते संकोच कर्मणे, कर्म करना हमारे हक में है और हम कर्म करते हैं बिना परिणाम की चिंता किए।
बनिएगा तो क्या कीजिएगा? अगर दरोगा बनिएगा तो क्या कीजिएगा?
दरोगा बनेंगे तो बिहार का जो सिस्टम है, हम आज के समय में जो देख पा रहे हैं, हम अपने थाने के अपने ज़िले के जो अनुभव को देखते हैं, दारोगा जो होता है फ़ोन करते रह जाइएगा, निकलता नहीं है। जब हत्या हो जाती है, मर्डर हो जाते हैं तो वह स्थल पर पहुंचता है। उस व्यवस्था को बदलना, पुलिस जैसा फिल्मों में दिखाया जाता है वैसा एक्चुअल हो सकता है और मैं ये नहीं कहूँगा कि वो एक कल्पना है, ये हकीकत हो सकती है। और इस हकीकत को हकीकत करने के लिए हम जैसे युवाओं को आगे आना होगा और बदलाव के लिए एक नई क्रांति की शुरुआत अगर करनी है तो वो हम जैसे युवाओं से करनी होगी और हम इस कर, इसे करने को प्रयासरत हैं और पूरी तरह से संकल्पित हैं।
चलिए, आपका जो सपना है वो पूरा हो, हम इसी की दुआ करेंगे। मैडम क्या नाम है?
Soni Kumari.
तिलक आपको भी लग गया है, कहाँ सेंटर है आपका?
Yes sir. Centre Bihar Sharif.
Bihar sir. कहाँ से हैं?
नालंदा जिला।
नालंदा जिला से ही है।
जी सर।
तैयारी हो गई है?
तैयारी हो गई है।
क्या लग रहा है, पहला अटेम्प्ट है या दूसरा?
ये दूसरा अटेम्प्ट था।
चौबीस सौ छियालीस भी दी थी, कहाँ पीटी या मेंस में गड़बड़ हो गया?
यस सर। मेंस में गड़बड़ हो गया।
मेंस में गड़बड़ हो गया। इस बार
वन पर इस इस वक्त ये पीटी दे रहे हैं तो कॉन्फिडेंस है कि आ जाएगा।
हो जाएगा।
Yes sir.
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। उम्मीद है कि जो भी अभ्यर्थी तैयारी कर रहे थे, चाहे वो यहाँ हो या बाहर हो, जिन सपनों को लेकर वो बाईस सौ तेरह दरोगा बहाली की इस परीक्षा में बैठेंगे, उनके सपने पूरे होंगे। और उम्मीद है कि बीपीएसएससी जिस प्रकार से उसने चौबीस सौ छियालीस दरोगा बहाली में बिना पारदर्शिता के एग्जाम लिया, जिसको लेकर अभी भी आवाज़ें उठ रही हैं, वो पारदर्शिता शायद बाईस सौ तेरह में देखने को जरूर मिले। तो धन्यवाद देंगे guru Rahman सर का कि उन्होंने भी समय दिया, और सर शायद कुछ कहना भी चाहते हैं तो सर के पास सीधे चलेंगे।
सबसे बड़ी बात है कि आपने इस समय पर आके हम लोग का बैठ लिया है, बच्चों का बैठ लिया है, जब बच्चे एकदम युद्ध के मैदान में जा रहे हैं। तो होम सेंटर का हम लोग विरोध कर रहे थे कि होम सेंटर मत दीजिए, उसके बावजूद भी बीपीएससी के अध्यक्ष महोदय ने पता नहीं क्यों अपने आप को क्या समझ कर होम सेंटर दे दिया है। चलिए होम सेंटर दे दीजिए या बच्चों के घर में कॉपी ले जाने का अनुमति दीजिए, लेकिन इतनी मैं जरूर रिक्वेस्ट करूंगा अध्यक्ष महोदय से, सचिव महोदय से, माननीय मुख्यमंत्री से कि आप किसी भी परिस्थिति में को साम दाम दंड भेद येन केन प्रकार पीतवात कब कोई विधि लगाइए, लेकिन किसी भी तरह से गलत मत होने दीजिएगा। और बच्चों का जो क्वेश्चन, जो कार्बन कॉपी है जिस पर स्टूडेंट कॉपी लिखा होता है, वो बच्चों को मिल जाए। और आप क्वेश्चन कहते हैं कि आपके, आपकी प्रॉपर्टी है तो रहे आपकी प्रॉपर्टी, लेकिन एक सप्ताह से दस दिन के अंदर में आप आंसर शीट जारी कर दीजिए और बच्चों का स्टूडेंट कॉपी दे दीजिए। किसी तरह का गलत मत होने दीजिए। हम बिहार के उन बच्चों को दरोगा बनाएंगे जिनके घर में खाना खाने के लिए चूल्हा तक नहीं जलता है। ये मेरा वादा है। माननीय मुख्यमंत्री बिहार बनाना चाहते हैं तो इस पर ध्यान दीजिए। आपके शराबबंदी पर हम लोग ग्रेट सैल्यूट करते हैं, लेकिन नकलबंदी चोरबंदी पर भी आप कदम उठाइए। अध्यक्ष और सचिव से भी अनुरोध है कि ऐसा हो ताकि गरीब बच्चे भी पास करें।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। पारदर्शिता की जो बातें लगातार चौबीस सौ छियालीस से उठते आ रही हैं, वो बाईस सौ तेरह में भी है। कार्बन कॉपी की मांग अभ्यर्थियों द्वारा की गई, guru Rahman सर के द्वारा भी की गई, तमाम अन्य कोचिंग संस्थाओं के द्वारा भी की गई, लेकिन फिलहाल उस पर कोई प्रतिक्रिया बीपीएसएससी का अभी तक आया नहीं है। क्या कुछ होगा, ओएमआर सीट का कार्बन कॉपी क्या दिया जाएगा, इस पर यह देखने वाली बात होगी कि क्या कुछ होता है। पारदर्शिता की सवालें लगातार खड़ी होती रही हैं और इस बार बाईस सौ तेरह में पारदर्शिता की शायद लड़ाई आपको सड़कों पर भी दिखाई दे सकती है। अब बने रहिए Live Bihar के साथ, तमाम अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं। और बाईस सौ तेरह दरोगा बहाली के इस परीक्षा में जो भी अभ्यर्थी इस परीक्षा में शामिल हो रहे हैं, उन्हें Live Bihar की तरफ से शुभकामनाएं। बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।